साथियों, समय के साथ भारत की संसदिय प्रक्रियाओं में निरंतर सुधार हुआ है ये प्रक्रियाएं और ससक्त हुई है भारत में हम लोग जनरल इलेक्शन्स को सबसे बड़ा पर्व मानते हैं 1947 में आजादी के मिलने के बाद से अभी तक भारत में 17 जनरल इलेक्शन्स और 300 से अधिक स्टेट एलम एसेंबलीज इलेक्शन्स हो चुके हैं भारत दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्शन ही नहीं कराता बलकि इसमें लोगों का पार्टीशिपेशन भी लगातार बढ़ रहा है 2019 के जनरल इलेक्शन में देश वाचियों ने मेरी पार्टी को लगातार दूसरी बार विजयी बनाया है 2019 का जनरल इलेक्शन हीूमन हिस्ट्री की सबसे बड़ी डेमोक्राटीक एक्सेसाइज थी इसमें 60 करोड यानी 600 मिलियन से अधिक वोटर्स ने हिस्सा लिया है अब कल्पना कर सकते हैं तब भारत में 91 करोड यानी 910 मिलियन रेजिस्टर्ड वोटर्स थे यह पूरे यूरोप की कूल पॉपुलेशन से भी अधिक है भारत के कूल रेजिस्टर्ड वोटर्स में उसमें से 70 परसंट के आसपास का टर्न आउट यह दिखाता है कि भारत में पार्लामेंटरी प्रक्टिस्टिस पर लोगों को आख कितना ज्यादा बरोसा है और इसमें भी एक इंपोर्टन फेक्टर महिलाओं का सबसे अधिक पार्टिसिपेशन रहा है 2019 के इलेक्शन में भारत की महलाओंने रिकॉर्ड संख्या में बोट डाला और सात्यों सिर्फ संख्या में ही नहीं बलकि पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन के मामले में भी भारत के चुनाओं जैसा उधारन आपको दुनिया में नहीं मिलेगा 2019 के जनरल इलेक्शन में 600 से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टिस ने हिस्सा लिया था इन चुनाओं में एक करोड यानी 10 मिलियन से ज़्यादा गवर्मेंट एम्प्लोई ने इलेक्शन का काम किया था चुनाओं के लिए देश में एक मिलियन यानी 10 लाग से ज़्यादा पॉलिंग स्टेशन बनाए गए थे साथियों समय के साथ भारत ने इलेक्शन प्रोसेस को आधुनिक टेक्नोलोजी से भी जोड़ा है भारत करीब 25 साथ से एलेक्ट्रोनिक बोटिंग मशिन इवी एम का इस्तेमाल कर रहा है इवी एम के उप्योग से हमारे यहां चुनाओ में ट्रांस्परंसी और चुनाओ प्रक्रिया में एफिजन्सी दोनों बड़ी हैं भारत में बोटों की गिंती शुरू होने के कुछी गंटों में चुनाओ पर नम आ जाते हैं अब मैं आपको एक और आंकड़ा दे रहा हूँ यह सुनकर भी आप चौक जाएंगे आपको पता होगा कि अगले साल भारत में फिर एक बार जनरल इलेक्शन होने जा रहा है इस इलेक्शन में हंड्रेड करोड वोटर्स यानि वन बिलियन लोग वोट डालने जा रहे हैं मैं P20 समिट में आए आप सभी डेलिगेट्स को अगले वर्ष होने वाले जनरल इलेक्शन को देखिने के लिए अग्रिम निमंतर देता हूँ भारत को आपको एक बार फिर होस करने में बहुत खुशी होगी साथियों कुछ दिनों पहले ही भारत की पार्लेमेंट में एक बहुत बड़ा निनने लिया है जिसमें मैं आपको आगे अवगत कराना चाहता हूँ भारत ने अपनी पार्लेमेंट और स्टेट लेजिसलेटिव एसेमलीज में महिलाओं को 33 परसंट रिजर्वेशन देने का निर्ड़ा लिया है भारत में लोकल सेल्फ गवर्नन्स इंस्टिविशन में करीब 32 लेक्स यानि 3 मिलियन से अधीक इलेक्टेड रिप्रेजन्टेटिव्स है इन में से करीब 50 परसंट विमेन रिप्रेजन्टेटिव्स हैं भारत आज हर सेक्टर में विमेन पार्टिसिपेशन को बढ़ावा दे रहा है हमारी संसद द्वारा लिया गया हाल का फैस्कला हमारी संसद ये परंपरा को और सम्रिद्द करेगा हमारी संसद द्वारा लिया गया है